कि अधर दोस्तों मेरा नाम है प्रजेस और मैं आपनों को पढ़ा रहा था स्विजिक्स में एक प्रिस्टाटिक्स तो हम लोग एक्ट्रिक फिल्ड पर रहे थे फिल्ड लाइन्स किछ लिए हैं उसके प्रपोर्टीज जान गए हैं और पॉइंट डिस्क्रीट चार्जेज और वह भी दो तीन की बात हम लोग कर लिए और वही कुछ फिल्ड लाइन पर पर प्रप्रिकुलर बाइसेक्टर पर और लाइन जोईनिंग पर हम लोग ग्राफ फिर चुके हैं हाना कि मैं बता चुबाओं कि फिल्ड तो हर जबह होता है तो अब जुक वसके उसे रिलेटेड हैं इनको समझने की कोशिश करते हैं तो एक क्वेश्टन करते हैं जबाद सको लिखे for given graph of electric field for given graph of electric field versus position on line joining versus position of position on line joining of charges A and B then find then find sign of charges and then find sign of charges and inequality of their magnitude then find sign of charges and inequality of their magnitude in each case चलिए करते हैं यह बहुत अच्छा क्वेशन है और इस क्वेशन से हम नहीं सीखने के करेंगे बहुत बड़ी चीज़ सीखेंगे साइंस के एक अच्छी बात होती है काफी जादा केस में implies and implied by होता है और बहुत सारे केस में implies and does not imply by होता है तो इसका मतलब होता है कि यह है तो imply करता है कि यह है और यदि यह है तो imply करता है कि यह है यह इसको imply करता है और यह इसको imply करता है और कई बार ऐसा होता है कि यह इसको imply तो करता है पर यह इसको imply नहीं करता जैसे, एक्जाम्पल नेगे तो आपको ज्यादा समझ में आएगा, जैसे, ये भी force है, force निकालना है, तो mass into expiration से आजाएगा, और mass into expiration करोगे, तो वो net force आजाएगा, इंप्लाइज लाइब बाइब है, है ना, कई बार जैसे, implies and does not imply by, देखते हैं, जैसे मैं कहुँआ कि, net force 0 है, net force 0 है, किसी भी massive body के लिए, net force 0 है, तो net force 0 है, implies and implied by, net force 0 implies that acceleration is 0, and acceleration is 0 implies that, net force 0, लेकिन, जब दूसरी जगह देखते हैं, velocity constant है, तो imply करता है कि speed constant है, पर speed constant है, तो imply नहीं करता कि velocity constant है, हो भी सकता है और नहीं हो सकता है, क्योंकि speed constant का मतलब होता है, velocity का actual magnitude constant है, direction के बारे में मालूब नहीं है, यह, तो और चीज़ ऐसी पाते ने तो कहेंगे कि, यदि पात के नाम पे देखते हैं, यदि velocity constant है, तो पात straight line है, velocity constant है, तो पात straight line होगा, लेकिन पात straight line होगा, तो कोई जरूरी नहीं है कि velocity constant हो, क्योंकि straight line होते भी भी acceleration हो सकता है, और acceleration होता है, तो velocity change होती है, example यह देखिए, यह देखिए, यह देखिए, straight line है, लेकि velocity constant नहीं है, तो यह मैं त्यों बता रहा था, क्योंकि इसलिए मैं बता रहा था, आपके दिमाग में बात आये, जिस physics में बहुत सारे questions या किसी subject में इस तरह के बनते हैं, खाल से physics में, कि हम यह दे रहे हैं, तो आप यह बताईए, math में बनते हैं, क्योंकि में बनते हैं, पर physics में ज्यादा बनते हैं, कि कुछ situation ज्यादा होता है, यह दे, हम यह सब दे रहे हैं, तो आप ये बताईए, लेकिन जब वो कह देंगे कि, हम यह दे रहे हैं, जो यह हो रहा है, जो result हो हो रहा है, हम दे रहे हैं, तो बताईए, क्या कुछ, शुरू वाला condition, कठिन होता है, हमानों शुरु यज़न दे दें और बाग कुछ पूछ लें तो असान होता है और बात में देदें कि यह हो गया और सुरु कुछ विलासी बताई यह गुड ही उस तावश तो चलिए देखते हैं पहला केस लेते हैं और मैं यह बाप करता हूं जो दी आ गया है यह है यह है यह है बी छीट है और वैसे तो पूरा ग्राफ भी दे सकते हैं लेकिन तो पूरा ग्राफ भी दे सकते हैं लेकिन अभी लेकिन मैं अभी वीच वाला देखे भी पूछ रहा हूंगा यह है यह है यह है बी दी मैं अभी does शोव अगो बी है यह है यह हम सुन ज यह है A और यह है B इस तरह की बात हो रही है ना और हम लोगों को बताना है कहीं तो मैं options दे दता हूं उसके अंसाराब बताईएगा किसी बें question के लिए option यह रहेगा A option दे दियाएगा कि ऐसा है भई कि A positive है and B B positive है दूसरा दूसरा A positive है and B negative है तीसरा A negative है और B भी negative है और चौथा A negative है और B positive है एक तो यह possibility है कि हम लोग बताएं है और यह possibility है कि हम लोग इन में से जो magnitude है उसकी बात करें है magnitude के नाम पर यह बात करते हैं और आप लोग बताएं है कि इसमें से क्या सही है इसमें बात करूं कि Q A एक और है इस तरह की बात हो सकते हैं और आप्शन Q A मॉड ग्रिटर दन क्यूबी मॉड दूसरा है Q A मॉड लेस दन क्यूबी मॉड C है Q A मॉड बराबर Q B मॉड और D है Q A गैन नॉट से गैन नॉट से मतलग इस तरह की बात हो सकती है अच्छे मैगनीटूड है मॉड लगन से घंगराना नहीं चाहिए ताकि साइन में इसा साइन वाली इनिक्वालिटी नहां आ जाया ना यह भी एक पॉइंट वाइसी लिए मोड मोड लग गया है ताकि हम लोग चलिए दिखते हैं क्या हम लोग पहले याद होगा किस तरह करें होने लगर हुआ हो समझनी कोशिद करो करते हैं याद करो mechanics में करते हैं कि velocity expansion यह हों दे रहें तो ग्राफ फिर दीजिए और एक और कोशन होता है कि graph हम दे भी हैं तो बताओ कि कितना दूर चला है कितनी velocity है कहां तक maximum displacement है तो कहां पे maximum acceleration है तो कहां पे positive aywire सने याद है तो वही वही बहुत है कि कुछ चीज़ें हम दे तो आप गराफ कीज़ी अचाहर मटरा दें तो यह बहुत कुछ कुछ बता दिजिए उसका तो वहीं वाली भात है कि पहले हम चार्ज दे दिये थे तो आप क्या किये थे ग्राफ खिचे थे और अब हम आपको हम अब ग्रास देदी हैं और चार्ज के बारे में बताना आपका काम है देखते हैं चलो अब ध्यांसे मेरी बाउप सूनो चार्ज को साइन कैसा होगा उसके करीब से पता चलेगा कहां सब्सक्राइब करीब से यहां पे इन दो विसेनिटी अफ पॉइंट चार्ज के फिल्ड का सटी करके हम लोग साइन हमेशा हर जगह बताया करेंगे आगे पढ़ लेंगे तो हम पोटेंशल मी बताया करेंगे पर अब फिल्हाल फिल्ड है तो फिल्ड बत कि बात हम लोग करीब से करेंगे इसके पास से करेंगे इसके पास से करेंगे इसके पास से करेंगे पास है और साइन हो जाएगा तो उनके मैगनिटूड का बड़ा चोटा हो ना यह बीच वाले पॉइंट से बीच वाले पॉइंट से या किनारे ग्राफ वाला तो किनारे वाला वो एक पूरे ग्राफ का as overall look से बता पाएंगे कि कौन डॉमिनेटिंग है करी चली ओवरॉल ग्राफ देखके मिनीमू मिनीमू वाला से हम लोग बता पाएंगे कि उसमें से कौन सा बड़ा माइनिटूड है तो चलिए करते हैं शुरू करते हैं सब्सक्र काइब मैं सोच भाओ कि अब इधार तो हैं नहीं ग्राफ के घरी है कि इसकर करीब हमें देखते हैं ज्युक्त देखो तो यहां पर य को बटाओ यहां पर फील्ड प्लस है कि माने से तो को ओंगे सैसर भी फील्ड प्लस चुब अउ प्लस ओगा तो मैं कहूंगा तो मैं पर विया गु हम पर है की नीचे घंप ने ऊपर है फिल्ड यह मैगनिटूड है, फिल्ड का डारेक्शन उपर नीचे नहीं होता, फिल्ड का डारेक्शन लाइन जोईनिक पर इधर उधर होता है, भल ही ग्राफ इसके बनाओ, यह एक इंपोर्टेंट पॉइंट है, ध्यान लगना, मतलब ग्राफ उपर बना है, तो प्लस है, फिल्ड इधर है, अधि ग्राफ नीचे बनाओ, तो फिल्ड नीचे की तरफ नहीं है, फिल्ड इधर की तरफ है, माइनस, तो यह एक बड़ा पॉइंट है, साइंस में, फिजिक्स में जो समझने की जरूओत है, तो करते हैं, बताओ, फिल्ड प्लस है की माइनस है, ऊपर प्लस मतला इधर है इधर है इससे यहां पर आवे है कि टूर्स है तो कोहोगे आगे है देखो इसके रिस्पेक्ट में यह आवे है और आगे तब होता है जो प्लस होता है तो पता चल गया आंको एक पॉजिटिव है परिकत आगे बढ़ते हैं चलो अगर्शा इसका साइन पता करना है तो हम यहां पर नहीं यहां पर नहीं है तो यहां पर देखतेैं में इसके करीम में यहां पर आपर बताओ उपर ग्राफ यहां पर फिल्ट प्लस है कि माइनस है यहां पर फिल्ट प्लस है कि माइनस है तो कहोगे माइनस है नीचे है राख देखो नीचे मैं कहोगा माइनस है तो बताओ यहां पर इधर फिल्ट कहें कि उधर फिल्ट कहें तो आपको याद है न कि इधर प्लस होता है इधर है तो कि उख़ाओ यहां कि इधर को हुए है इधर किमिर इधर कि इधर इंगुल को मैं कहोगा इस से अवे हैं कि 4 खालोड हो तो साइन कैसा होगा तो प्लस होगा तो मैं कहूगा दी भी या मैं सिर्प कोई दिखत बड़े आराम से करना है कोई दिखत नहीं गांज सुनो बस प्रेम से आराम से चलो अच्छा यह बताओ इसकी में प्रिकल है बीच ओ बीच है और बीच ओ बीच जीरो है तो जितना इसका फिल इधर होगा उतना ही फिल इसका इधर होगा तभी तो जीरो होगा और यह तभी संभव है जब दोनों का मैगनिटूड बराबर हो नहीं तो जीरो होगा कैसे तो हो गया इसमें C है और इसमें A है बस इतना ही पढ़ना था वीडियों को से लो और इसको तुम अपने से करो और देखो क्या कर पाते हो चलो वीडियों को सब लेना तुमों करना मैं अभी करता हूं ध्यान सुना कि यहां पर देखते हैं यहां पर देखते हैं यह चार यहां पर देखते हैं बताओ फील प्लस है कि माइनस है तो कहोगे कि बताओ निली माइनस पर इधर कि तरफ है कि उधर की तरफ है तो कहोगे माइनस मतलब इधर की तरफ है वहीज और फूर की टरफ है ड्स चार्झ यहां पर ट्रकलता है मैं वाधनायोर जाया है वैया चार्ञ की तरफ है टूर्स चार्ज है माइनस जो क्योंकि टूर्स तो माइनस माइनस का ही होता है अपनी तरफ हो गया अच्छा वी देखते हैं द्यान से समझना बी यह देखो यहां पर करीब में देखते हैं बताओ यहां पर जो फिल है यहां पर माइनस है कि मेशल कहें ईधर का में इधर तो चार्ज से अवे हैं, तो कहोगे चार्ज से अवे हैं, कहोगे चार्ज से अवे हैं, और चार्ज से अवे फिल किसका होता है, प्लस का होता है, इसका मतलब D, M, B, प्लस, दुसरा, देखो, मीनिमम, मीनिमम जहां पर है, वो एक्जाक्ली बीच ओ बीच है, जब चीजे एक्जा gonna control and charge का magnitude बराबर ही होता है, मिनिमंग के नाम पर बीचो बीचो बीचो,çiहяние 0 के नाम पर बीचो बीचो बीचो, magnitude तो बराबर ही होता है तो हो गया, है कौन सा लगा option से हो है इसे ए नीगेटिव और और B positive, A negative, B positive, D option सही है, इसके लिए D option सही है, और यहाँ पर C option सही है, वीडियो को pause करो और इसको करने की कोशिस करो, देखो तुम कर पाते हो कि नहीं कर पाते हो, चलो, मैं बताता हूं तुम्हें, यहाँ पर देखो, यह बताओ कि यह प्लस है, यह यह है, तो यहाँ पर फिल प्लस है कि माइनस है, तो कहोगे माइनस है, माइनस मतलब इधर है कि इधर है, तो कहोगे इधर है, मैं कहोगे इधर है, मतलब इधर है मतलब इधर, मैं कहोगे ब चलो यह बताता हूँ सो यह देखो तो किता है ना तसमें बक फील फ्राप मAlitt tomorrow स्कारवर कि धर हुआ तो और न मेन कुण ऑगा ही हिए छार्ज की तडिस टरफ है कि चार्ज से चार्ज की तडिस cuatro और जाज की तड़स है तो तो ऊढ़ा है तो कि तरफ है आपको याद होगा, चाहे मीनिमम चाहे जीरो है, यह दीजो बीच हो, तो मैगनिटूर बराबर होता है, आइधि की किसी तरफ क्षिप्ट हो, जिसकी तरफ क्षिप्ट होता है, उसको कमजोर मना जाता है, ताकि वो अपना फिल लगाके अपना बराबर कर सके तो हमेंसा बैलेंस करने के लिए किसकी तरफ शिप्ट होना पड़ता है कमजोर की तरफ ताकि ज्यादा फिल्ड और फोर्स लगाके बैलेंस कर सके तो कौन कमजोर पड़ रहा होगा वी तभी तो इधर शिफ्ट हुआ है इसका मतलब मैंनी टू तो क्या आप लोगों को यह देखने आ गया यह देखने आ गया तो ठीक है कोई बात नहीं आपको इस तरह के सारे कोशन करिएगा समझने के कोशिश करिएगा इलेक्ट्रिक फिल्लाइंस में बता चुगा हो कैसे दिखा जाएगा आज ग्राफ में भी बता गया अब हम वाटा से एक दो कोशन और कर दीजिए और फिर शिवाद हों लोग हो कि चलो एक दो कोशन और देखना हो फटा फटा कर दो तीसरा चौथा यह है चौथा यहां लाकर दो कि यह ए यह बी और क्यों एक में वैल दे रहा हूं ना यह होगा बता जिएगा कि ए और बी कैसा है यह रहा पांचवाँ यह रहा यह रहा यह रहा बी और यह रहा चाथा यह रहा यह रहा यह रहा बी ऑठीक है तो आप लोंगों बताना है कि इंसम में अब दिखेंगे नहीं फटीश में दिया हूं लेकिंश्वर्म है किनारे देदियां हो किनार पताना है चलिए देखते हैं कि इन में से कौन सा सही है इसमें कौन सा सही है ध्यान अब अब पहले तो पहले यह जान लो कि जब जब चार्ज अपोजिट साइन के होते हैं तभी प्लस माइनस का करेक्टर इधर बदलता है इधर इधर बीच वातो जो देखें यह तो पहला पॉइंट यह है कि चार्ज के सेंट जांगे तो इधर एक ही तरफ फिल मिला पहिंगे या तो दोनों फिछ भीच ही लेंगे या तो दोनों रिप्रि कर देंगे तो इस तरह का डारेक्शन नहीं बल्कि या तो माइनस होगा या तो नीचे होगा या तो उपर होगा नीचे उपर हो जाने का मतलब होता है कि एक दुसरे का विरोध किया गया है तो साइन अपोजिट होगे यह तै हो गया इसका मतलब साफ है ना ही दोनों प्लस आंसर हो सकता है ना ही दोनों माइनस हो सकता है यह समझो और क्यों ऐसा होगा मैं संजाना फिसे योगी प्लस प्लस होगा तो यहां पे दोनों ही धर देंगे साना नीचे होना ओपार नहीं बनता तो यहां पे फिल अपनी तरफ दोनों देते, इधर देते, इधर देते तो negative फिल होता, negative फिल होता तो नीचे ही गराब बनता, उपर नहीं बनता, इसलिए दोनों के right से right में और left के left में जो ये reason है, दोठो, बीच वरा नहीं, ये reason में ये उपर नीचे हो गया, तो opposite sign होना त तो दूसरा उलटा करते हैं यह पहले पता नहीं हो सकता क्योंकि यहां पर ग्राफी नहीं है सुचलो बीडिल पता करते हैं लिटा एक बता है फ्रण सांस रजाए पहला को हमते हैं कि गाल सुना ग्राफ तो इधर यह द दल और लगंगे तो यहां पेखते हैं तो ग्रफ में देखो तो में अलिबूराume अमाइना हुँद में इसा है फिर्ल देखाना कि बताम हूद फिर्ट फिर्ट कि मैं टो मारि टो तो ग्राफ में माइनस है, मैं कहुँगा कि फिल्ट रिली में होना इधर उधर है, तो इधर कहा जाए माइनस कि इधर कहा जाए माइनस है ना, तो इधर इधर करना है ना, उपन इजे थोड़ी करना है तो इधर इधर तो प्लस होता है, इधर प्लस होता है जानते ही हो, तो एधर हमें कहना होगा तो यहां पर फियल्ड इधर कहना होगा मत COM wellness की तरफ के चार्ज से aware है तो इससा की बात्चित हो चुका है बात Fest करना नहीं है ए प्लस है क्योंकि अपोजिट होना तैखा तो भी पता करते ही ए मालूम चल गया और इसमें से आंसर है बी निगेटिव बी निगेटिव ए पॉजिटिव बी आंसर है बी समझो मैं क्या बता रहा हूं दूसरा यह मैं नी तूट जला देखो कि समझिने की कोशिच मेगनिटूट को यहां पर यहां पर ध्यां से सैंगेए जो उपन नीचे वाली बात होती है न यह यह जो उपन नीचे बाथ होती है यह तभर संभाव है जब इन है वहां पर इस फिल्म में भी दूर होने पर अपनी वैलू कर लेता है बहुत दूर जाने पर अपना प्रभाव दिखाने लगता है। ये पास में तो दिखा पाता है पर दूर जाने पर ये अपना प्रभाव दिखाने लगता है। इसलिए उपर नीचे होने लगता है, पास में इसकी बात मानी जाती है, दूर पे इसकी बात मानी जाती है, यह तभी संभव है, जब यह कमजोर हो, तो हमेशा जिस साइड यह बना होता है, जिस साइड होता है, वो मैगनिटूड में कम होता है, हमेशा, जिस साइड यह बना ह होता है मैं बुदल में कम होता है क्योंकि कुरे में इसी का बस नहीं चलता तो निगेटीव रहे पॉजिटीव है तो पॉजिटीव ही रहे थी कुछ दूर निगेस्टीव कुछ दूर पोजिटीव उने कारा यह बड़ा होता है जो अपना दूर के भी प्रहुत होता है तो बतारो बिकांड का डिटूड ऐसे कम है एक यह बाख्यू कि है समस्जरा होंगे मेरी है तो क्या आप लोग यह बता सकते हैं लेन पहला point क्या A और B opposite sign के हैं पहला point पहला point A और B opposite sign के हैं नहीं तो ऐसा बात नहीं होता चलो देखते हैं A का पता करते ही B बता रहेंगे देखते हैं अभिन को देखते हैं A को देखते हैं यहाँ पे फिल्ट देखते हैं अच्छा यहीं पता कर सकते हैं भी तो पता कर नहीं है तो प्लस इंपाइनाइट है मतलब प्लस है, प्लस मतलब इधर है कि इधर है, तो तुम कहोगे वह प्लस तो उधर ही होता है, तो उधर है, इसका मतलब फिल इधर है, मैं कहोगे चार्ज की तरफ है कि चार्ज का अबे है, तो कहोगे चार्ज की तरफ है, चार्ज की तरफ क्या होता है, निगेटिव होता ह और यह दिए मिल गया तो भी पता चल गया क्या होता है पॉजिटीव क्योंकि उल्टा होना था अब बताओ ए मैगनीटूड में पड़ा की भी मैगनीटूड में पड़ा याद करो इसाइड नाटक होता है न उपर नीचे प्लस- фин Review सुझ। ग्राफ प्लस तो कुछ ग्राफ मैइनस यह नाटक के लिए यह सही और بस मतलब यह और ये क्या ये वाला कर सकते हो वीडियो को पॉस करो और करो देखो कि तुम कर पाते हो कि नहीं ये वाला देखो कि तुम ये वाला कर पाते हो कि नहीं कर पाते हो मैं करता हूँ ध्यान से सुनना बताने के लिए मैं यहां पर देख रहा हूँ जब मैं किसा एक डिए निधिश्च नमुद्स निध्य पारे त्मीम चार्ज पेंदो टिंआ है ईंए उपर को सब्सक्राओ विर चार्ज तरफ नो निध्युना को चार्ज तरफ choir तो है इधह है फिल में कहोंगा चार्ट से अवे हैं कि चार्ट की तरफ है तो पहुंगे चार्ट से अवे हैं मैं कुछ CONावी है फटार से तहक着 हुआ कि यह लोग पॉसिटिव धड़ा धड़ हो रहा है, समझने की कोशिश करो, A negative, B positive, D, D option, दूसरा, समझने की कोशिश करो, मैं यह कहूँ कि बीचो बीच रहता minimum, बीचो बीच रहता, तो दोनों का magnitude बराबर होता, पर shift उधर की तरफ होता है, minimum के नाम पे, minimum के नाम पे, जिसका magnitude कम होता है, क्योंकि जादा वाले की तरफ चले जाएगे, तो minimum थोड़ी दो और बढ़ा देता है, तो किसकी तरफ minimum की बात होती है, हमेशा charge कम की तरफ, मीनिमम या 0 वाली जो बात होती है, बैलेंस के नाम पर, तो magnitude of A is less than magnitude of B, यही है, तो क्या आप लोग सीख गए, क्या इस तरह के questions कहीं भी आएंगे, तो समझ पाएंगे,